तो अभी आप यहाँ पे देख सकते हो मेरे फ़ोन का स्क्रीन कितने अच्छे से मेरे laptop पे मिरर हो रहा है और इसमें बिल्कुल भी डिले नहीं है। आप यहाँ पे देख ही सकते हो बहुत सारे mirroring सॉफ्टवेयर ऐसे होते हैं जिसमें कि आपको डिले देखने को मिलता है, या तो आपका साउंड डिले होगा या फिर साउंड और वीडियो दोनों डिले होगा, लेकिन इसमें ऐसा कुछ भी प्रॉब्लम नहीं है, इसलिए मैं आपको इस mirroring सॉफ्टवेयर के बारे में बता रहा हूँ। और ये मैं खुद यूज़ करता हूँ स्ट्रीम करने के लिए यूट्यूब पर। आप मेरा लाइव स्ट्रीम देख ही सकते हो, मैं यही ऐप को यूज़ करता हूँ। और इस mirroring सॉफ्टवेयर में बहुत सारे फीचर्स मिलते हैं, जैसे कि अगर आपका फ़ोन 90 एफ पी एस सपोर्ट करता है या फिर 120 एफ पी एस सपोर्ट करता है तो आप इस सॉफ्टवेयर के थ्रू 90 एफ पी एस या फिर 120 एफ पी एस पे स्ट्रीम कर सकते हो, कोई भी दिक्कत नहीं होगा। और इसमें साउंड का कोई भी इशू नहीं है। आपका जो हेडफोन रहेगा या फिर ईयरफोन रहेगा आप उसे अपने फ़ोन में लगा सकते हो और फ़ोन में लगा के मतलब आप अपना इन गेम माइक भी ऑन कर सकते हो। आपका जो माइक का साउंड रहेगा वो भी आपके स्ट्रीम पे जाएगा, मतलब मिरर होगा, और इन गेम साउंड तो मिरर होगा ही। तो अगर आप mirroring सॉफ्टवेयर ढूंढ रहे हो तो आप इसे ट्राई कर सकते हो। तो चलो मैं आपको अब दिखाता हूँ कि इसे कहाँ से इंस्टॉल करना है और कैसे यूज़ करना है। आपको अपने पीसी में कोई भी ब्राउज़र ओपन कर लेना है और ब्राउज़र में आपको D O U W A N search करना है। सबसे ऊपर इसी का वेबसाइट आएगा, यहाँ पे देख सकते हो। तो इस वेबसाइट को ओपन करना और ओपन करने के बाद थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन करना। यहाँ पे आपको सारे ऑप्शन मिल जाएंगे। अगर आप मैक ओ एस यूज़ करते हो तो उसका भी यहाँ पे ऑप्शन है, लेकिन ज़्यादातर लोग विंडो यूज़ करते हैं, तो ये रहा विंडो का ऑप्शन। तो सिंपली आपको विंडोज़ वाले पे क्लिक कर देना है और जैसे ही आप यहाँ पे क्लिक करोगे तो आपका डाउनलोडिंग स्टार्ट हो जाएगा। यहाँ पे आप देख सकते हो। तो मैं इसे कैंसिल कर देता हूँ क्योंकि मैंने इसे ऑलरेडी इंस्टॉल करके रखा है। तो आप इसे डाउनलोड करना और डाउनलोड करने के बाद इसे इंस्टॉल कर लेना। तो इंस्टॉल आप खुद से कर ही सकते हो। इंस्टॉल करने के बाद आपके डेस्कटॉप पे ऐसा कुछ आइकन बन जाएगा दोवान ऐप का, यहाँ पे आप देख सकते हो। सिंपली इस पर आपको डबल क्लिक करना है और डबल क्लिक करने के बाद आपके सामने एक परमिशन का विंडो आएगा। तो ये रहा विंडो, सिंपली यस पे क्लिक करना है और यस पे क्लिक करने के बाद ये ऐप थोड़े देर में स्टार्ट हो जाएगा। तो इसे यूज़ करना काफ़ी सिंपल है। यहाँ पे आप क्विक स्टार्ट गाइड देख सकते हो। आप वायरलेस भी अपने फ़ोन का स्क्रीन मिरर कर सकते हो, लेकिन अगर आपको डिले नहीं चाहिए तो आप यूएसबी केबल के थ्रू आप अपना फ़ोन मिरर करना। तो ऊपर आपको सेटिंग का ऑप्शन देखने को मिलता है। तो सेटिंग में अगर आपने आई आपका iOS डिवाइस है तो उसका भी सेटिंग कर सकते हो, लेकिन एंड्रॉयड होगा तो उसका भी सेटिंग कर सकते हो। तो सेटिंग पे क्लिक करना और यहाँ पे एंड्रॉयड डिवाइस पे जाना यहाँ पे, और यहाँ पे आपको एफ पी एस सेलेक्ट करने का ऑप्शन मिलता है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो जितने मतलब जितना आपका फ़ोन एफ पी एस सपोर्ट करता होगा उसे आप यहाँ से सेलेक्ट कर सकते हो, उसी एफ पी एस पे आपका फ़ोन मिरर होगा। और यहाँ पे नीचे आपको ऑप्शन मिलेगा मोबाइल माइक्रोफोन का, तो आप इसे इनेबल कर सकते हो। इनेबल करने के बाद जो आपका इन गेम माइक ऑन होगा उसका भी साउंड मिरर होगा। आप हेडफोन के थ्रू करो या फिर फ़ोन के माइक के थ्रू करो। तो इतना करने के बाद सेटिंग सेव कर लेना। तो अब मैं आपको अपना फ़ोन कनेक्ट करके दिखा देता हूँ कि कैसे मिरर करना है। तो सबसे पहले मैं अपने फ़ोन में अपना गेम ओपन कर लेता हूँ। यहाँ पे गेम ओपन हो चुका है और अब आपको अपने फ़ोन का चार्जर लाना है।
और चार्जर में से जो आपका डाटा केबल रहेगा उसको निकाल लेना है और जो डाटा केबल का यूएसबी पोर्ट है उसको सिंपली अपने laptop में या फिर पीसी में कनेक्ट कर लेना है। यहाँ पे आप देख सकते हो मैंने कनेक्ट कर दिया है। उसके बाद जो डाटा केबल का चार्जिंग पोर्ट है उसको सिंपली अपने फ़ोन में लगा देना है। जैसे आप अपना फ़ोन चार्ज में लगाते हो सिंपली वैसे ही इस डाटा केबल को अपने फ़ोन के चार्जिंग पोर्ट में लगा देना है। और जैसे ही आप अपना चार्जिंग केबल लगाओगे अपने फ़ोन में तो यहाँ से कुछ परमिशन आपसे ये मांगेगा। तो जब पहली बार ओपन करोगे तो यहाँ से ये जो ऐप है ये पहले डाउनलोड होगा। तो इस ऐप के डाउनलोड और इंस्टॉल हो जाने के बाद आपको फिर से अपना चार्जिंग केबल निकालना है और फिर से दोबारा अपने फ़ोन में लगाना है। और जैसे ही दोबारा लगाओगे तो आपके फ़ोन पे ऐसा कुछ परमिशन आएगा, तो सिंपली स्टार्ट नाउ पे क्लिक कर देना। और जैसे ही स्टार्ट नाउ पे क्लिक करोगे आपके फ़ोन का स्क्रीन आपके laptop पे दिख जाएगा। यहाँ पे आप देख सकते हो। तो यहाँ से मैं रिसेंट में से अपना गेम ओपन कर लेता हूँ और यहाँ पे आप देख ही सकते हो कोई भी डिले नहीं है, एकदम रियल टाइम मूवमेंट हो रहा है। मतलब जैसे मैं अपने फ़ोन में कुछ मूव कर रहा हूँ सेम रियल टाइम पे मेरे laptop में जो स्क्रीन मिरर हो रहा है उसमें भी मूवमेंट हो रहा है, बिल्कुल भी डिले नहीं है। अगर आप अपना स्क्रीन जो फ़ोन का स्क्रीन है अगर वायरलेस मिरर करोगे तो उसमें आपको हो सकता है कि थोड़ा सा डिले देखने को मिल जाए, लेकिन जब आप अपना फ़ोन का स्क्रीन डाटा केबल के थ्रू मिरर करोगे तो उसमें आपको बिल्कुल भी डिले देखने को नहीं मिलेगा। और जो मैंने आपको साउंड के बारे में बताया था कि इसमें साउंड का कोई भी इशू नहीं है, तो आप अपना हेडफोन या फिर ईयरफोन अपने फ़ोन में लगा सकते हो। फ़ोन में लगाने के बाद आप अपना इन गेम माइक भी ऑन कर सकते हो। आपका जो इन गेम साउंड रहेगा आपके टीममेट का और इन गेम साउंड, और जब आप अपना माइक ऑन करोगे तो आपका भी वॉइस दोनों एकदम रियल टाइम में मिरर होगा, तो इसमें कोई भी दिक्कत नहीं होगा। आप यहाँ से डायरेक्ट स्ट्रीम कर सकते हो यूट्यूब पे या फिर जो भी आप प्लेटफॉर्म पे स्ट्रीम करते हो तो आप इजीली कर सकते हो, कोई भी साउंड का दिक्कत नहीं होगा। और अगर आपको स्क्रीन मिरर बंद करना है तो सिंपली आप अपना डाटा केबल निकाल सकते हो। यहाँ पे मैं आपको करके दिखा भी देता हूँ। तो यहाँ पे देखना, मैं जैसे ही अपना डाटा केबल फ़ोन से निकालूंगा मेरा स्क्रीन मिरर बंद हो जाएगा। और जैसे ही मैं फिर से अपने फ़ोन में लगाऊंगा तो एक परमिशन आएगा डिस्प्ले पे, मतलब फ़ोन के स्क्रीन पे, यहाँ पे देख सकते हो। और जैसे ही स्टार्ट नाउ पे क्लिक करूँगा मेरे फ़ोन का स्क्रीन मिरर होना स्टार्ट हो जाएगा। तो बहुत ईजी है अपने फ़ोन का स्क्रीन मिरर करना। तो वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करना मत भूलना।